फ्रेंट्स जब भी अपन कभी अपने यूटूब चैनल पर कोई भी वीडियो को अपलोड करते हैं तो अपलोड होने के बाद में अपन तुरंथ ही उस वीडियो को अपने ही मोबाईल से देख लेते हैं कभी-कभी कि किस condition में तो आपको अपनी वीडियो को अपने ही mobile से देखना है या फिर किसी अपने other person याने कि अपने घर के mobile के प्रदे से देखना है और किस condition में आपको ये वीडियो नहीं देखना है अगर आपने ये वीडियो नहीं दोखेगे तो वरना पस्ता होगे क्योंकि बहुत ही important वीडियो है और यह जो question पूछा है आप इसके पर दे सकते हो इन भाही ने question पूछा है आप भी ऐसे related question पूछ सकते हो YouTube से related, creator से related की वीडियो अप्रोड करने से related कुछ भी आप question पूछ सकते हो उस पर मैं पूरा detail वीडियो लेकर आने की कोशिश करूँगा तो friends, वीडियो आपको अच लगी पूरा एंटर जोरू देखना तो वीडियो को like कर देना ऐसी amazing information के लिए हमें subscribe कर लिजिए तो friends, मैं आपको पूरा condition बता देता हूँ कि कब अपनी वीडियो को खुद से देखना चाहिए और कब अपनी वीडियो खुद से नहीं देखना चाहिए तो friends, यहाँ पर दो condition है पहले अपन नए-नए creator होता है और अपना channel तो हो monetize नहीं होता है यानि कि अपने वीडियो डालते रहते हैं और अपने चैनल पर views भी नहीं आते हैं तो views को बढ़ाने के जिकर में क्या करते हैं कि अपने ही mobile से अपनी वीडियो को देख लेते हैं तो friends उसमें अपने को कोई दिक्कत नहीं आती है क्योंकि जब अपना channel monetize नहीं होता है monetization से पहले आप अपनी वीडियो को अपने mobile से देख सकते हो एक दो बर जादा नहीं देखता है एक दो बर ही देखना है और अपने जो parents के mobile है या फिए घर में कितने भी mobile होते हैं उनमें सारा आप देख सकते हैं अपने जब monetize नहीं होने से पहले तो friends मैं आपको पहले के लिए कर रहा हूं monetization नहीं होने से पहले आप अपनी वीडियो को देख सकते हैं उसमें कोई problem नहीं आती है तो friends अब मैं आपको बताता हूं monetize अगर आपका video आपका channel हो जाता है friends काफी सरे creators गलती करते हैं जब उनका channel monetize हो जाता है क्योंकि जब channel monetize हो जाता है तो friends आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करने है यानि कि अपने ही mobile से अपनी वीडियो को बिल्कुल नहीं देखना है आप जब भी अपनी वीडियो को upload कर दो तो उसको unlisted रहने के बाद पहले पहले आप दे सकते हो unlisted है private करने के पहले पहले देख सकते हो लेकिन publish करने के बाद में आपको अपनी खुद के mobile से अपनी वीडियो को बिल्कुल नहीं देखना है गल्ती से एक दो बर open हो जाती है वह कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप अगर हमेशा ही एक गल्ती करते रहोगे तो आपका चैनल demonetize हो जाएगा यानि कि उसपर एड़ से लेंगे और यह क्लिक बैट होता है यानि कि आप अगर खुद की वीडियो खुद से देखते हो तो क्लिक बैट हो जाता है और क्लिक बैट होने के वज़े से आपका चैनल demonetize हो जाएगा यानि कि monetization से भी demonetize हो जाएगा और उसमें criteria होता है 60-90 दिन तक आपका चैनल monetization बंद कर दिया जाएगा तो friends आपको यह बिल्कुल धान रखना है monetization पहले आप तो वीडियो देख सकते हो क्योंकि उसपर ads नहीं चलते हैं तब भी revenue आपको नहीं मिलता है लेकिन monetization के बाद में अगर आप वीडियो को देखते हो तो उसपर ads run होते हैं और ads run होने के बाद अपने monetize हो जाता है उसपर आपने को पैसा मिलता है तो यह guilty बिल्कुल मत करना क्योंकि monetization आपका disable हो जाएगा तो friends मैंने आपको बता है कि monetization पहले आप वीडियो को देख सकते हो अपने parents के mobile में देख सकते हो engagement बढ़ाने के लिए लेकिन जब आपका channel monetize हो जाता है तो आपको अपनी वीडियो को ना तो आपके घर के mobile से किसी किसी से भी देखना है और ना ही अपने जो personal mobile होता है उससे देखना है अगर आपके अच्छी views आते हैं यानि कि आपके 2-3,000 views आते हैं तो आपके parents के mobile से देख सकते हो लेकिन ज YouTube mobile में आप दे सकते हो अपनी वीडियो को देख सकते हो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि उस पर ads रन नहीं होंगे तो friends मैंने पूरा आपको डिटेल बताया ऐसे ही अगर आप question पूछते हो characters related तो मैं उसको पर डिटेल वीडियो ला सकता हूँ लाने कि कोशिश करूँगा तो friends वीडियो में आपको मैंने complete बता दिया कि कब आपको अपनी वीडियोत को देखना चाहिए और कब आपके अपनी वीडियोत को नहीं देखना चाहिए तो friends वीडियो से अगर आपको थोड़ा सा भी information मिला हो तो वीडियो को like कर दीजिये और चैनल पर नए होते चैनल को subscribe कर दिजिए थैंक्यू